तो हेलो दोस्तों, 20 दिन के bpsc crash course में आपका स्वागत है। तो आज 14th day है हमारा और हम लोग आज जुलाई के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। तो अब हमारा जो करंट अफेयर्स है वो 3 महीने का और रह जाएगा, 2 महीने का, that is August and September. ठीक है, अगस्त एंड सितंबर 2 दिन हमारा करंट अफेयर्स रह जाएगा अभी, और जो रिमेनिंग 4 दिन है उसमें हम लोग बिहार की जीके करेंगे। ठीक है, 4 क्लासेस उसके लिए होंगे और लास्ट क्लास में हम लोग 2018 का जो बीपीएससी का पेपर था उसको भी हम लोग एक बार डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज का करंट अफेयर्स। तो जैसा कि हम लोग ग्रेड अप से डिस्कस कर रहे हैं, तो जुलाई महीने का मंथली डाइजेस्ट। तो बैंकिंग सेक्टर से मैंने उस दिन भी आप पहले भी आप लोग जानते हैं कि जो हमारे लिए वो क्या इंपॉर्टेंट है, जो मैक्रो लेवल पे होगा, जो हमारे लिए पूरे इंडियन इकोनॉमी के लेवल पे जो इंपॉर्टेंट बैंकिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं वही हमारे लिए होंगी। जैसे कि आरबीआई ने एक वर्किंग ग्रुप बनाई है 6 मेंबर की, जिसके हेड कौन है, तपन रे। इसलिए है तो रेगुलेटरी और supervisory framework for core investment companies. ठीक है, तो तपन रे जो है वो एक नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के, और पहले पुराने सेक्रेटरी भी है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के। तो ये कमेटी जो हेड कर रहे हैं वो तपन रे। तो क्वेश्चन कैसे आएगा, which committee has been formed by RBI to review regulatory and supervisory framework for core investment companies, तो तपन रे कमेटी। तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उसके बाद अगला जो इम्पोर्टेंट है, फिर आरटीजीएस और एनईएफटी से आरबीआई ने सारे चार्जेस जो हैं वो हटा लिए हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि इलेक्ट्रॉनिक और कैशलेस ट्रांजेक्शन को और प्रमोट करने के लिए डिसीजन लिया गया है। ठीक है, उसके बाद ये आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि पैन जितने भी आधार से लिंक नहीं है वो इनवैलिड हो जाएंगे 1 सितंबर से। तो जो कि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का जो आधार केस में जजमेंट था उसमें पैन और आधार के लिंक को उन्होंने कंपलसरी बताया था। ठीक है, उसके बाद जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा, जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हैं, ओके, तो जितने भी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हैं उस पर जो जीएसटी काउंसिल ने क्या किया है, जीएसटी रेट को 12 से 5% कर दिया है, ठीक है। और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर्स हैं उन पे भी 18 से 5% कर दिया गया। ये सारा कहीं ना कहीं किसको, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए और इन्वायरमेंट फ्रेंडली चीज़ों को स्टार्ट करने के लिए ये गवर्नमेंट की इनिशिएटिव्स हैं, ठीक है। ऑबिचुअरीज हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल भी, कौन किसकी डेथ हुई that is not relevant, हम लोग उसको नहीं देखेंगे। इंपॉर्टेंट डेज में आते हैं तो World Day for International Justice that is 17 July, ठीक है। क्योंकि इस डेट को इसलिए चुना गया था क्योंकि इसी दिन रोम स्टैचूट जो जिससे कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोड बना हुआ है वो इसी दिन उसकी एनिवर्सरी आती है, तो इसलिए international world day for international justice इस दिन ऑब्जर्व किया जाता है 17 जुलाई। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है ये वो 11 जुलाई, ठीक है, क्योंकि इसी दिन 1994 में international conference on population and development हुआ था उसके लिए। उसके बाद जो इंडियन आर्म फोर्सेस के ऑपरेशन विजय था जो कि कारगिल के वॉर के टाइम पे, तो उस टाइम के डे को जो है विजय दिवस के नाम से भी मनाया जाता है। ये वो अभी इस बार उसका 20th anniversary celebrate किया गया। फिर ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए ग्लोबल टाइगर डे 29 जुलाई, ठीक है। न्यू अपॉइंटमेंट्स में भी मैक्रो लेवल के जो अपॉइंटमेंट्स होंगे, जैसे NS Viswanathan, जो कि लास्ट करंट अफेयर्स में हमने देखा था कि विरालाचार्य जो थे वो भी रिजाइन कर दिए, जो कि डिप्टी गवर्नर थे, तो उनकी जगह पे अब आए हैं जो नए डिप्टी गवर्नर है वो है NS Viswanathan. उसके बाद फिर जो इम्पोर्टेंट है वो है हिमाचल प्रदेश के भी नए गवर्नर जो बने वो है कालराज मिश्रा, ठीक है। फिर और जो इम्पोर्टेंट है वो है चीफ मिनिस्टर जो गुजरात की पहले रह चुकी हैं आनंदीबेन पटेल, उन्हें गवर्नर बनाया गया यूपी का। फिर इंपॉर्टेंट न्यूज़ इंडिया की बात करें तो जो नई मिनिस्ट्री है that is Jal Shakti ministry, उसके जो मिनिस्टर है वो है गजेंद्र सिंह शेखावत। तो आपको ये याद रखना है, न्यूज़ अभी हम देखेंगे क्या है, बट अभी जो जल शक्ति मिनिस्टर वो गजेंद्र सिंह शेखावत है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नई मिनिस्ट्री है, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इन्होंने जल शक्ति अभियान लॉन्च किया है पूरे देश में to accelerate water harvesting and conservation measures, ठीक है। तो कौन सी अभियान है? जल शक्ति अभियान। तो वाटर हार्वेस्टिंग और कंजर्वेशन मेजर्स को प्रमोट करने के लिए ये लॉन्च किया गया है। उसके बाद तो Union Cabinet Committee on Economic Affairs जो है उसने MSP खरीफ क्रॉप्स के लिए 19-20 में बढ़ाने की जो है उसको मंजूरी दे दी है, ठीक है। रिलायंस जियो ने एक डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम लॉन्च किया है, डिजिटल उड़ान, ठीक है। और इसका ऑब्जेक्टिव है that is to provide digital literacy to first time internet users who are using the connected internet ecosystem and apps for the first time, ठीक है। जियो का ये स्कीम है डिजिटल उड़ान। UIDAI ने अपना पहला आधार सेवा केंद्र जो है वो दिल्ली और विजयवाड़ा में बनाया है। जो वॉल्ड सिटी ऑफ जयपुर है ये यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट में इसने अपनी एंट्री बनाई है, ठीक है। तो इंडिया के पास अब टोटल इंडिया में 39 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, जिसमें 30 कल्चरल है, 7 नेचुरल है और एक मिक्स्ड है, ठीक।
उसके बाद आपको पता है कि चिनूक हेलीकॉप्टर जो है वो बोइंग बना रही है, यूएस की कंपनी जो है वो इंडिया में उसके जो है दो नए हेवी लिफ्ट जो चिनूक हेलीकॉप्टर है वो अराइव हुए थे, आए थे। तो कहाँ की है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यूएस की बोइंग कंपनी है जो वो बना रही है। फिर से पोखरण रेंज पे डीआरडीओ ने successfully armour piercing Nag missile उसको टेस्ट किया है। Nag basically the anti tank missiles है वो लोग। फिर आरपीएफ जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है उसने एक ऑल इंडिया ड्राइव स्टार्ट की है, that is operation thirst, जो अनऑथराइज पैकेज ड्रिंकिंग वाटर है उसके सेल को क्रैक डाउन करने के लिए। तो आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा operation thirst is related to, ये याद रखिए कि जो भी अनऑथराइज सेल आपको पानी पैकेज ड्रिंकिंग वाटर ट्रेन्स में मिलते हैं, रेलवे प्रीमाइसेस में मिलते हैं, उनको टैकल करने के लिए। उसके बाद जो important news that is Chandrayaan 2 mission जुलाई में लॉन्च हुआ था। तो ये आपको बस ये याद रखना है कि हाँ चंद्रयान मिशन 2 लॉन्च हुआ था, इसके बारे में डिटेल हम लोग देखेंगे। जो है इसको लॉन्च करने वाली व्हीकल का नाम है GSLV Mark 3 M1, जिसका निक नेम था बाहुबली, ठीक है। टोटल कॉस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है आपको। दूसरा चीज़ है कि ये इंडिया की चौथी कंट्री बनेगी जो सॉफ्ट लैंड करती मून पे, बट ऐसा हुआ नहीं, तो this is information is wrong, क्योंकि वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाई चंद्रयान 2, ठीक है। और जो ये इंपॉर्टेंट है कि इसके तीन जो मॉड्यूल्स हैं, एक ऑर्बिटर, दूसरा लैंडर, तीसरा रोवर। तो ऑर्बिटर तो अभी भी इसका will of काम कर रहा है, लैंडर और रोवर जिसकी 14 दिन की ड्यूरेशन थी, इन्होंने अपना काम उतने अच्छे से नहीं कर पाए क्योंकि विक्रम जो है it did not land properly, और ये लैंड होता तभी ये फिर रोवर को अनलीज करता फर्दर रिसर्च के लिए on the surface of moon, but ये नहीं हो पाया। तो ऑर्बिटर ने सक्सेसफुली काम किया। बट ये याद रखना है कि इसके तीन जो थे वो थे ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर, और इनके नाम जो विक्रम और प्रज्ञान।
फिर आपको जो इंडिया में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स का जो है वो 24 प्लेसेस जंप दिखा है, ठीक है। तो 81 से 57 पोजीशन पे आ गए हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है वो WIPO वीपो करती है पब्लिश, ठीक। उसके बाद स्टेट से इम्पोर्टेंट न्यूज़ देखते हैं कुछ। पहले यूएस और साउथ कोरिया के बीच में जो मिलिट्री एक्सरसाइज एनुअल होती है उसका नाम 19-2 डोंग मियांग है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। फिर इम्पोर्टेंट न्यूज़ हम देखते हैं, तो इसमें toll free chief minister helpline number UP ने एक लॉन्च किया है रिसेंटली 1076। उसके बाद दिल्ली पुलिस ने 333 चिल्ड्रन को अपनी फैमिली से यूनाइट किया इस साल under the operation Milap. Operation Milap Delhi का जो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट है दिल्ली पुलिस की, वो इसने कंडक्ट कराया है इस प्रॉपर ऑपरेशन को, ठीक है। उसके बाद मेघालय पहला स्टेट बना इंडिया का to ensure conservation of water. उन्होंने एक ड्राफ्ट पॉलिसी अप्रूव किया कैबिनेट ने, ठीक है। और इसका पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव है कि वाटर रिसोर्स को रिकॉग्नाइज करना as a common pool resource, ठीक है। तो कंजर्वेशन से रिलेटेड पहला स्टेट ये बना है। उसके बाद छत्तीसगढ़ अंबिकापुर में पहला गार्बेज कैफ़े जो है इंडिया का वो लॉन्च हुआ है। इसमें क्या है कि अंबिकापुर सिटी के छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर सिटी में इसमें क्या है कि एक person fetching a kilo of plastic waste to the garbage cafe will assured of a full meal। तो अगर आप उस कैफ़े में जाके गार्बेज इकट्ठा करके जमा कर रहे हैं तो आपको एक उसके बदले में टोकन मिलेगा जिसके थ्रू आपको खाना मिलेगा प्रॉपर एक फुल मील। तो ये पहला है अपने इस तरह का। फिर परिवार पहचान पत्र 14 डिजिट का एक परिवार पहचान पत्र ये हरियाणा में लॉन्च किया गया है।
उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने अनाउंस किया है कि जो सचिवालय थे उनको अब लोक सेवा भवन के नाम से जाना जाएगा। फिर उधमपुर जम्मू एंड कश्मीर का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने एक हेल्पलाइन लॉन्च करी है जीने दो। ये बेसिकली किस लिए है? To improve the sex ratio, और ये बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ स्कीम के आप कह सकते हैं एक प्रमोशन के लिए ये भी किया जा सकता है, कहा जा सकता है कि हाँ ये न्यूज़ उसके लिए किया गया। ओके, वर्ल्ड में हमारे लिए जो इंडिया से इम्पोर्टेंट है वही। स्त्रुम अटाका जो है वो एक एंटी टैंक मिसाइल है जिसके लिए इंडिया और रशिया के बीच में डील साइन हुई है। पहला joint security exercise international security alliance का ISLX 19 जो है वो अभी हाल में अबू धाबी में हुआ। दुबई एयरपोर्ट में इंडियन रुपी हर आउटलेट के रिटेल आउटलेट पे एक्सेप्टेड करेंसी की तरह यूज़ किया जाएगा। ओके, उसके बाद इंडिया जो है उसने सितंबर महीने में ऑलरेडी होस्ट कर लिया 14th conference किसका, United Nation Convention on to combat desertification UNCCD का, तो वो दिल्ली में ही हुआ है। उसके बाद ऑनर एंड अवार्ड्स अगर कुछ इंडिया से रिलेटेड होगा। फिर सुप्रीम कोर्ट में एक 3 मेंबर हाई पावर्ड कमेटी बनाई है to urgently frame and implement an emergency response plan for the protection of 2 Indian bird. तो ग्रेट इंडियन बुस्टर्ड है और लेसर फ्लोरिकन है, इन दोनों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने हाई लेवल कमेटी बनाई है कि इनके प्रोटेक्शन के लिए क्या क्या किया जा सकता है इमीडिएटली। ठीक, फिर उड़ीसा ने को ओनरशिप राइट वो जीत गए अपने जीआई टैग के लिए, किसके, ओवर it's rasgulla, ठीक है। तो उड़ीसा का जो रसगुल्ला है उसको जीआई टैग मिला हुआ था। तो बोथ उड़ीसा और वेस्ट बंगाल इसके ओरिजिन के लिए लड़ाई कर रहे थे। वेस्ट बंगाल का जीआई टैग बांग्ला रसगुल्ला के लिए मिला हुआ है। स्पोर्ट्स में हमारे लिए इंपॉर्टेंट कुछ न्यूज़ एग्जाम्स के लिए नहीं है। तो आज का जो करंट अफेयर्स है वो हमारा कंप्लीट है। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन देखते हैं। फिर हाल ही में कोटा ने सबसे वो city Guinness book of record में उन्होंने नाम लिखवाया कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पीपल योगा एक बार में एक टाइम पे करने का, ठीक है। उसके बाद सिपरी जो है, according to Stockholm International Peace Research Institute SIPRI, India is world's 5 biggest military spenders in 2017। कितना इंडिया ने खर्च करा था, 63.9 बिलियन डॉलर्स। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि India is now the world's 5 biggest military spender. फिर महाराष्ट्र ने हाल ही में लैंडलेस लेबरर्स के लिए जो शेड्यूल कास्ट में है उनको एग्रीकल्चर लैंड एक्वायर करने के लिए एक स्कीम लॉन्च करी है, ठीक। तो इसमें अराउंड 80 to 100 questions हैं। आपको ये सारे क्वेश्चन जुलाई महीने से मिलेंगे और आपको सारे कंप्लीट करने हैं। जो बिहार के जुलाई महीने के करंट अफेयर्स है वो हम लोग अगली क्लास में जुलाई अगस्त एक साथ कर लेंगे, क्योंकि 2-3 ही क्वेश्चन और इन्फॉर्मेशन है बिहार के करंट अफेयर्स से, वो हम लोग एक साथ करेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। तो इसके क्वेश्चन आप प्लीज़ फॉलो कीजिए, सारे सॉल्व कीजिए जुलाई महीने के, ठीक है। और जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं प्रैक्टिस कीजिए आखिरी 6-7 दिनों में, और साथ साथ जो र्यूमर्स हैं उनसे बचिए। अगर एग्जामिनेशन कैंसिल या पोस्टपोन होना भी है तो आपको उससे क्या फ़र्क पड़ता है, वो पोस्टपोन होगा भी तो फिर कभी ना कभी एग्जाम तो है, तो एटलीस्ट अभी उसी फ्लो में आप कम से कम पूरी अच्छे से प्रिपरेशन तो कर ले अपनी। तो प्लीज़ जो भी र्यूमर्स आ रहे हैं उनसे इग्नोर कीजिए। अगर एक्सटेंड होंगे डेट तो कोई बात नहीं, नहीं होंगे तब भी कोई बात नहीं, एग्ज़ाम्स हमें देना ही था वैसे भी। तो आप उन सब र्यूमर्स को साइड रखिए और प्लीज़ प्रिपेयर कीजिए और जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो सके सॉल्व कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी डाउट हमारे Telegram Channel पे आप हमसे पूछ सकते हैं। जो टेलीग्राम का डिस्कशन ग्रुप है उसमें पूछिए, कोई भी डाउट हो या फिर कमेंट करिए, इसमें कुछ भी हम लोग कमेंट्स देख के बता आपके तुरंत रिस्पॉन्स देंगे, ठीक है। तो thank you so much friends. कल हम लोग मिलते हैं बिहार के, हम लोग जीके में ज्योग्राफी को देखेंगे कल, बिहार की ज्योग्राफी। तो thank you so much, see you tomorrow. तब तक के लिए गुड नाइट।